पिछले कुछ दिनों से एयर क्वालिटी इंडेक्स को लेकर के काफ़ी चर्चाएँ सामने आई थी, जिसमें पता लग रहा था कि काफ़ी समय से जो एयर क्वालिटी इंडेक्स है उसमें गिरावट दर्ज की गई है। बहुत सारा जो है एक दूसरे के ऊपर इसमें दोषारोपण भी हुआ, पराली का भी नाम आया कि इसकी वजह से ज़्यादा जो एयर क्वालिटी इंडेक्स है उसमें गिरावट देखने को मिली है। पर अब जब पराली जल चुकी है, दिवाली के बाद का समय आ गया है और अब एयर क्वालिटी इंडेक्स कैसा है, पर इसमें सबसे मेन बात ये रहती है कि हम इसे किस तरह से देखते हैं, हम किस तरह से समझते हैं कि अब जो एयर क्वालिटी इंडेक्स है वो गिरा है या फिर बढ़ा है या फिर उसमें किस तरह से चेंजेस हुए हैं। बातचीत करेंगे हमारे साथ अलग अलग डिपार्टमेंट से दो एक्सपर्ट हैं। सबसे पहले बात करेंगे हमारे साथ environmentdeepartment से जो मैम हैं, हेड हैं यहाँ पे सुमन मोर, उनसे जानेंगे कि फर्स्टली वो किस तरह से इन चीज़ों को लेकर के काम करते हैं। मैम जानना चाहेंगे, पिछले दिनों एनवायरनमेंट को लेकर के काफ़ी तरह की चर्चाएँ सामने आई, पराली को सबसे मेन रखा गया कि इसकी वजह से जो है काफ़ी जो मुश्किल है वो हालात पैदा हुए हैं, एयर क्वालिटी का इंडेक्स जो है वो गिरा है, तो इसे किस तरह से मॉनिटर करते हैं?
देखिए, पिछले कुछ समय में AQI Level हमारा बहुत ही पुअर कंडीशन में था और उसके कई सारे कारण थे और मल्टी मल्टी फैक्टर्स थे, पर ज़्यादातर इल्ज़ाम इन दिनों हम पराली के ऊपर लगाते हैं, जो एक तरीके से सही तो नहीं है, पर हाईलाइट पराली को किया जाता है। पर अभी आजकल थोड़ा सा AQI Level इम्प्रूव हुआ है और आने वाले टाइम में हम इस चीज़ को एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि AQI Level कम होगा। बहुत सारे फैक्टर हैं जो हमारी रीजनल एयर क्वालिटी को अफेक्ट करते हैं और जिसके बारे में हम सबको जागरूक होने की भी आवश्यकता है। और इन दिनों फेस्टिव सीज़न था, विंटर भी बढ़ रही है और व्हीकुलर मूवमेंट भी बढ़ रही है, प्लस सर्दियाँ आ रही हैं तो हमारी बायोमास बर्निंग के भी बढ़ रही है, जिसकी वजह से ओवरऑल हमारा एयर क्वालिटी इंडेक्स जो हमारे मॉनिटर के लिए हम जो पैरामीटर यूज़ करते हैं उनका लेवल बढ़ा है और AQI Level भी इवन कई कई जगहों पर सीवियर कंडीशन तक भी पहुंचा है।
बिल्कुल मैम, आपके डिपार्टमेंट के बारे में भी जानना चाहेंगे, किस डिपार्टमेंट की तरफ से कई जो स्टडीज़ हैं वो की गई हैं, इसके अलावा कई जो देखा गया कि कोलैबोरेशन में यहाँ पर इवेंट्स चलाए गए हैं एनवायरनमेंट की जागरूकता को लेकर के, तो ये सब क्या है?
देखिए, मैं पर्यावरण अध्ययन विभाग पंजाब यूनिवर्सिटी में प्रोफेसर हूँ और हमारा डिपार्टमेंट बहुत सारी चीज़ों में पर्यावरण जागरूकता को लेके काम करता है और हम इसमें सिर्फ साइंटिफिक काम तो हम कर ही रहे हैं, पब्लिकेशन रिसर्च कर रहे हैं, बट कम्युनिटी एंगेजमेंट के ऊपर भी हम काफ़ी काम कर रहे हैं। हमारा प्रयास है कि हम लोगों को जागरूक करें कि उन वो कैसे अपनी भागीदारी सुनिश्चित कर सकते हैं जिससे हम पर्यावरण के प्रति संवेदनशील बने और अपनी छोटी-छोटी स्टेप्स के थ्रू हम पर्यावरण को अच्छा बनाने में योगदान करें। तो उस तरह के हम कई तरह की वर्कशॉप करते हैं। इको क्लब अभी हमने रिसेंटली बनाया है जिसमें हम स्कूल के बच्चों को, यूनिवर्सिटी के बच्चों को एंगेज कर रहे हैं और उनको इको वॉरियर के तौर पे तैयार करने की कोशिश कर रहे हैं।
बहुत बहुत शुक्रिया मैम। और हमारे साथ PGI से डॉक्टर रविंदर खैवाल भी हैं, इनसे भी जानेंगे। सर, देखा गया कि एनवायरनमेंट की जब स्टडीज़ हो रही थी या बहुत सारे जो नुक्ते सामने आए कि किस तरह से AQI जो है वो मॉनिटर किया जा रहा है, तो इसको लेकर के भी आपकी तरफ से भी कई जो रिसर्च है वो सामने आई हैं, तो सर क्या कुछ खास निकला है?
देखिए, सबसे पहली बात करें तो आज चंडीगढ़ की एयर क्वालिटी जो है वो मॉडरेट है, AQI 126 के आसपास है, जो दिखाता है कि आने वाले दिनों में हमारी जो एयर क्वालिटी है वो गुड हो सकती है, यानी कि और एक्सीलेंट की तरफ जा सकती है अगर बारिश आ जाए, जो 28 नवंबर तक संभावना है। अब बात करें कि हमारी रिसर्च क्या दिखाती है। हमारी रिसर्च ये दिखाती है कि ओवर द पीरियड जो मेजर सिटीज़ हैं या मेगा सिटीज़ हैं उनमें Pollution लेवल गिरा है, लेकिन जो आ, हमारे एमिशन है वो बढ़े हैं, तो वो जो नेट गेन है वो इतना नहीं हो पाया कि हम उसको नेगेटिव दिखा पाएँ। अब बात आती है कि ये जो प्रदूषण का लेवल इस सीजन में क्यों बढ़ जाता है, तो हमें पता है कि जो एटमॉस्फेरिक बाउंड्री लेयर है वो इस सीजन में लगभग 600 मीटर के करीब आ जाती है, जो गर्मियों में 1400 मीटर के आसपास होती है। यानी कि जो ये air pollution हम देख रहे हैं, जैसे सामने हम देखेंगे एक्टिविटी हो रही है, तो वो जो डस्ट है वो सिर्फ 600 मीटर तक मिक्स होती है, तो वो कंसंट्रेशन 3 से 7 गुना बढ़ जाती है। फिर ये जो रोड डस्ट है, ये रीसस्पेंशन ऑफ द व्हीकल है, ये सब कंट्रीब्यूट करते हैं Pollution को। हमने वेस्ट बर्निंग को देखा किस तरह से कंट्रीब्यूट करती है, और प्रोफेसर मोर ने भी बताया कि जो सॉलिड बायोमास फ्यूल इस समय जो हम खासतौर पे हीटिंग पर्पज़ के लिए या कुकिंग पर्पज़ के लिए उसका इस्तेमाल बढ़ जाता है, तो ये सब कंट्रीब्यूट करते हैं air pollution में। और फिर दूसरा हमारे चंडीगढ़ में भी देखें तो हमारे जो इंडस्ट्रीज़ हैं, जो अदर एक्टिविटीज़ हैं, चाहे वो हाउस होल्ड कुकिंग हो या हमारे रेस्टोरेंट में कुकिंग हो, they all contribute to the air pollution.
बिल्कुल सर, यहाँ पर एक वैन भी आई हुई है डेमो के लिए कि क्या कुछ इस वैन में है, मतलब क्या कुछ मॉनिटर इनकी तरफ से किया गया है और किस किस चीज़ों पर ये इम्पैक्ट डालता है, इसके बारे में भी हमें थोड़ा सा बताइए।
देखिए, department of mechanical engineering IIT Delhi के साथ प्रोफेसर मयंक हैं वहाँ पर, हमने इन कोलेब्रेशन ये वैन यहाँ पर लेकर आए, जिसको डॉक्टर मोर ने विलेज फतेहगढ़ साहिब में स्टेब्लिश किया था ड्यूरिंग क्रॉप रेजिड्यू बर्निंग। आप देखेंगे कि यहाँ पर क्रॉप रेजिड्यू के बर्निंग के सैंपल भी हैं और वेरियस इंस्ट्रूमेंट इसके अंदर हैं। तो जब हम इंस्ट्रूमेंटेशन की बात करते हैं तो इसमें जैसे CQMS हम आपको अभी लेके जाएंगे, तो PM 2.5, PM 10, PM 1, how these particles forms basically aerosol mass spectrometer. Apart from this basically how this uh, particles basically act in the atmosphere through secondary aerosol formation and their aging, all these things have been uh, measured actually. We will analyze those results and soon will present to the uh, community basically. Because our goal is to understand the sources and then uh, their emissions, and then how you better quantify these their contribution in Delhi or other cities, because this is the debate which continue, that how much contribution of these uh, parali residue burning is uh, contributing to the whole emission of a city like Delhi. But it is not Delhi actually. If you look at the Punjab, Haryana, and then Delhi and other region also, they contribute. Uh, now looking at this, basically you will see uh, This is CQMS, uh, uh, Continuous Air Quality Monitoring Station. Now here we will see several, uh, gaseous pollutant, uh, uh, PM 2.5, PM10, as well as, uh, uh, gaseous like sulfur dioxide, oxide of nitrogen, ozone, and, uh, black carbon. So this data, basically 8 pollutant data, is being used to, uh, calculate AQI. They have different units. Some are in microgram per meter cube, some are in ppb level. So you basically, uh, merge them together so that you have a single unit to communicate to the common man that this is the health risk which could arise from these, uh, pollution sources. Uh,
Sir, और भी बहुत चीज़ें जो हैं यहाँ पर बच्चों को बताया गया कि वो बारी-बारी आकर सीख रहे हैं, तो उन्हें किस-किस चीज़ की जो जानकारी है वो इसमें दी गई है।
देखिए, अ, अगर हम देखें तो, अ, हमारे यहाँ कुछ सेंसर लगे हुए हैं, इनको बोलिए। तो ये सेंसर जो हैं, अ, ये, अ, पर्पल एयर है और एटमॉस सेंसर है। तो हम इसको चंड-, यही नहीं, ये चंडीगढ़ में एट वेरियस लोकेशन हमने प्लेस किए हुए हैं। इसके बाद बात करें तो हमारे पास ये, अ, P M two point five monitor है, जिसके अंदर हम बेसिकली हैवी मेटल स्टडी कर रहे हैं। और ये आप एक्टिविटी देख रहे हैं, हमारे स्टूडेंट उनको जो बच्चे आए हुए हैं यहाँ पर उनको बता रहे हैं कि how we monitor air quality, like we are discussing with you, and they are also looking at, uh, and very keen basically, so that they become part of the solution also. So ये इंस्ट्रूमेंट अगर हम बात करें तो ये दिखा रहा है कि किस तरह से आप इस रीजन की, uh, हैवी मेटल भी पी एम टू पॉइंट फाइव के अंदर मेजर कर सकते हैं। अब बात करें तो हमारे Japanese collaborator under Aakash project, और उसमें हम, uh, दो सेंसर लगाए हैं, P M two point five sensor which is here and then C P U G also, uh, जो गैसियस पोल्यूटेंट को दिखाता है। तो ये जो सेंसर है बेसिकली ये हमारे आर आई एच एन, अ, जापान के साथ इन कोलैबोरेशन लगाए गए हैं, and similar type of instrument has been placed at various location over Indo-Gangetic belt in Haryana, Punjab and Uttar Pradesh, so that we look at the distribution and their pattern according to, uh, various geographic location and meteorology. So they help us to basically, uh, understand the air pollution level at a time resolution. Basically, when you see there is a some gap, uh, C Q M S has a 5 minute, so the here you can have even much faster time resoluted data for air quality changes. So all this data is being generated, or all these, uh, students are being engaged basically, or you can say commoner, uh, is being engaged to create awareness. They have a better understanding of the pollution, sources, emission, and how they can be a part of the solution also.
तो सॉल्यूशन में सर क्या कुछ चीज़ें जो हैं आपको लगता है कि ये असर कर सकती हैं, क्योंकि हाल ही में देखा गया जो एयर क्वालिटी इंडेक्स था वो काफ़ी ख़राब था।
देखिए, अगर आप देखें तो, अ, मीट्रोलॉजी एक पहला फैक्टर है हमारे रीजन में air pollution ख़राब होने का। दूसरा है जो हमारे एमिशन है, वो सर्दियों में थोड़े बढ़ जाते हैं। तीसरा क्या है कि जो एटमॉस्फेरिक रिएक्टिविटी है और जो मीट्रोलॉजिकल फिनोमिना के साथ वो बढ़ाते हैं, और जहां various effort has been taken in the last 25 year, Chandigarh का डाटा हमने एनालाइज किया, लेकिन उसका नेट इम्पैक्ट नहीं दे पाते। जैसे आप ही देख रहे हैं कि कितने व्हीकल नंबर बढ़ जाते हैं, तो आप जितना एमिशन कम करते हैं उससे ज़्यादा जो एमिशन सोर्स करने वाले हैं वो बढ़ जाते हैं। So number of vehicle per person is highest in Chandigarh. So you can think about that uh, vehicle kilometer traveled, that also increases and that increases the emission apart from industrial waste burning and other fugitive emissions. Uh, अब बात करें कि क्या एफर्ट लिए गए हैं। पहली चीज़, कॉमन मैन को एम्पावर किया गया है, जब वो AQI अपने मोबाइल पे समीर ऐप के द्वारा देख सकता है। दूसरा, जो हमारी डस्ट है उसके लिए हमने देखा कि किस तरह से हमने जो वैक्यूम वैन खरीदी है, जो डस्ट जो रीस है वेहिकुलर नॉन एग्जॉस्ट डस्ट ना उड़े उसके लिए, प्लस वाटर स्प्रिंकलर लिए गए हैं। और चंडीगढ़ की जो इंडस्ट्रीज़ हैं वो इस कैटेगरी में नहीं आती और उनको मोटिवेट किया जा रहा है कि even to change their process and system so that the emission could become even lesser.
बहुत बहुत शुक्रिया सर बातचीत करने के लिए। तो ये थे हमारे साथ डॉक्टर रविंदर खैवाल और साथ ही साथ हमने जो environmentdeepartment के प्रोफेसर हैं सुमन मोर के साथ भी बातचीत की और आपको बताया कि किस तरह से एयर क्वालिटी इंडेक्स जो है वो मेज़र किया जाता है, कितने इसके पीछे जो काम है वो होते हैं, कितनी चीज़ें इसमें इन्वॉल्व होती हैं, क्योंकि जिस तरह से मॉनिटर तो इन्हें कर लिया जाता है पर उसे किस तरह से देखते हैं, वो आगे आप तक किस तरह से पहुँचती है, तो ये जानना भी बहुत दिलचस्प रहा। वीडियो जर्नलिस्ट बलजीत के साथ Khabrain Abhi Tak के लिए चंडीगढ़ से हरसिमरत।